आप सब बहुत अच्छे होंगे आज मैं फिर से आप लोग के लिए एक वीडियो लेके आई हूँ आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे शुड का यूज शुड का यूज तो चलिए देरी ना करते हुए टाइम वेश्ट ना करते हुए हम अपने वीडियो की तरह बढ़ते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं शिवांगी पांडे आप सभी का मेरे चैनल राज सिवा मिस्टरी पॉइंट पर स्वागत है आई होप आप लोग उसका मिनिंग बता देते हैं शुड शुड मिन्स चाहिए शुड बी होना चाहिए शुड हैव चाहिए था शुड हैव बिन होना चाहिए था देख सकते हैं आप लोग केवल शुड रहेगा तो चाहिए शुड बी होना चाहिए शुड हैव चाहिए था और शुड हैव बि होना चाहिए था तो चलिए आगे देखते हैं आगे देखते हैं देखिए should सिर्फ should का युज़ है यहाँ पे should मिन्स चाहिए formula देख लिजए आप लो subject प्लस should प्लस verb का first form प्लस other ठीक है जैसे आप लोग नीचे example में देख सकते हैं आपको जाना चाहिए इसका translate क्या होगा you should go you should go आपको जाना चाहिए देख सकते हैं आप लोग उपर लिखा हुआ है should means go आगे देखें should be should be means होना चाहिए मैंने आप लोग को बताया इसके पहले should means चाहिए और should be means होना चाहिए तो इसका formula है subject प्लस should be ठीक है, देखिए example देखिए, उसे घर पर होना चाहिए, उसे घर पर होना चाहिए, इसका translate English, he should be at home, इसमें देखिए, यहां एक no action verb tense है, यहां पर कोई कारे नहीं हो रहा है, इसलिए इसमें verb का कोई form नहीं लग रहा है, ओके, I hope आप लोगो समझ में आ रहा होगा मेरी बात देखते हैं, should have का use, should have चाहिए था, should, चाहिए, should been, sorry, should have, should be, होना चाहिए, should have चाहिए था, अब इसका formula देखिए, should have का जब हम use करेंगे, तो कौन सा formula लगाएंगे, सबसे पहले subject, फिर plus, फिर उसके बाद should been, फिर plus, verb का third form, plus other, ठीक है, other, यहाँ पे कारे हो रहा है, तो इसलिए हम verb का third form use करेंगे, example, आपको वहाँ जाना चाहिए था, जाने का कारे है, आपको वहाँ पे जाना चाहिए था, you should have gone there, you should have gone there, ठीक है, आगे देखते हैं, should have been का use, should have been होना चाहिए था, फर्मूला है, subject, प्लस, should have been, प्लस, object, should, प्लस, subject, प्लस, should have been, प्लस, object, example, देख लेते हैं, आपको एक डॉक्टर होना चाहिए था, वो बोल रहा है किसी परसन से, कि आपको एक डॉक्टर होना चाहिए था, you should have been a doctor, you should have been a doctor, ओके, आगे देखिए, देखिए, आगे तो मैं आप लोगों को ये देखने में दिख्रा होगा, कि translate this, मैंने आप लोगों को इसकी पीछे बताया कि, आप लोगों को क्या करना है, should का use, should be का use, should have का use, should have been का use, तो मैंने आप लोगों को पीछे बताया, इसलिए मैं आप लोग को ये translate दे रही हूँ ये 4 translate है आप लोग मुझे इसे comment करके comment में इसको translate English करके बताईए और वीडियो अच्छी लगे तो like करिए दोस्तों के साथ share करिए second part पाने के लिए comment करिए subscribe करें चैनल पे नए है बल आइकन प्रेस करके all का option चूज करें ताकि हम को मिले thank you मिलते हैं हम अगले वीडियो में